सूखने दीजे, जब वो फूल सूख जाए तो आप उसको बीच की तरह यूज़ कर सकते हैं, मैं यहाँ पे एक वेस्ट प्लास्टिक के बॉटल में कोको पीट लूँगी, और उसमें गेंदे के बीच डाल करके कोको पीट के एक लेयर से कवर कर दूँगी, इसको मॉइस्ट रखेंगे, मतलब की हलका सा पानी डाल करके रखेंगे, और ढकन से कवर कर देंगे ताकि ग्रीन हाउस बना पाऊं। अब थोड़ी दिन बात देखेंगे की सापलिंग्स बने तयार हो गये, इसमें एक ट्रू लीव आया है, इसमें लगभग दो महीने लग जाएंगे फूल आने में, गेंदे को 5-6 घंटी की डाइडेक्ट सनलाइट की जरुवत होती है, और ध्यान रखे की मिट्टी हमेशा मॉइस्ट हो, इसमें तो गेंदे को जाधा फटिलाइजर की जरुवत नहीं होती है, पर फिर भी आप 2 महीने में एक बार एनपी की डाल सकते हैं, गेंदे में जनरली पैस्ट या कोई बिमारी नहीं लगती है, पर फिर भी अगर लग जाए तो पत्ते को तोड़के फेक दे, या फिर बायो इंजाइम या कोई दूसरा पैस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड का यूज़ कर सकते हैं, ऐसे ही आसान और सस्ते गार्डिनिंग टिप्स के लिए अर्बन होम वाइपस पेज को फॉलो करिए,